गुए राएगर जिले के किरोडी मलनगर एल्वे स्टेशन के याड में रेल लाइन के किनाले रखे काले रंग के बकसिनुमा मशीन को उठा कर स्टेशन एरिया से बाहर लाकर मशीन को तोड़कर जैकेश भट नामक कबारी को बेचने वाले तींच जोरों वकाबाडी को आरपीएफ ने गिरफतार कर लिया है कांकिर जिले के बांदे सब स्टेशन के अंतरकत मरोडा गाउ में 11 केवी लाइन मिंटेनेंस कारे करती समय तीन शमिक करंड की चपेट में आ गए तीनों शमिकों को पकांजुर अस्पताल रिफर किया गया जहां मरोडा निवासी परदू उईके की दर्दनाख मौत हो गई और अन्य दोनों शमिकों का प्रात्मी की इलाज के बाद हाइर सेंटर रिफर किया गया जंगल में जुमा खेल रहे जुवाडियों को रंगे हाथ थाना बोध घाट ने कारवाई की है पुलिस ने आड़ावाल कुसुम पाल के जंगल में चार जुवाडियों को पकड़ा है इनके कबजे से 17,500 नगत वह एक स्कूर्टी चार मूबाईल वह 52 पत्ते जब किये हैं नशे के सौधागरों पर की जा रहे कारवाई के बीच महा समुन पुलिस ने अब तक की सबसे बड़ी कारवाई को अंजाम देते हुए एक नशे के सौधागर को दबोज कर आरोपी शेखर मेरे के कबजे से 3,64,930 रुपए की नशिली दवाओं को बरामत किया है मगर ब्लेक मारकेट में इसकी कीमत 20 लाख रुपए से भी अधिक बताई जा रही है कोरबा जिले के दिपका खदान से डीजल चोरी करने वाले दो आरोपियों को दिपका पुलिस ने गिरफतार कर लिया है आरोपियों के कबजे से जुमला 60 लीटर डीजल वह अपराद में प्रयूक्त मोटर साइकल जब की गई है आरोपियों को गिरफतार कर नियाएक रिमान पर भेज दिया गया है धमतरी के बोरई थाना पुलिस ने हरेली के दिन पिता की डांट से नाराज होकर लकडी की पटनी वडंडे से सिर परवार के मोट की नीन सुलाने वाले पुद्र नरे सामर्थ को गिरफतार कर लिया गया है जांगीर चांपा जिले के पामगड थाना शेत्र के ग्राम भुई गाउं में एक युवक ने अपने शराबी पिता की गमचा से गला घोट कर हत्या कर डाली जिसके बाद स्वभाविक मौत बताती हुए कोटवार के पास लगड़ी वकंडा निकालने के लिए मुनादी करा दी ग्रामिडों ने मृतक के गले में निशान देखा और इसकी सूचना पुलिस को दी मौके पर पहुची पुलिस ने मृतक के शवका पंचनामा कर पोस्ट माटम के लिए भेज दिया है वही आरोपी पुत्र को गिरफतार कर लिया है सिक्षित विरोजगारों को नौकरी लगवाने का जहांसा देकर लगभग 75 लाग की ठागी करने वाले दो आरोपियों को अंबिकापूर भट्टी रोड निवासी मृगांग सिनहा वह उसके सहयोगी अमित पैकरा को सरगुजा पुलिस ने गिरफतार कर लिया है आरोपी मृगांग सिनहा रिपोर्ट दर्ज होने के बाद से ही फरार बताया जा रहा था पकवाड़े भर पूर्वस चोरी के संदेह पर दो मोटर साइकल के साथ गिरफतार आरोपी आशिश गुपता से हुई पूच्ताज के आधार पर पुलिस ने आशिश गुपता समेत पांस आरोपियों को गिरफतार कर छे मोटर साइकल बरामत करने में सफलता हासिल की है पुर्बा जिले के बाल को थाना शेत्र में एक युवक की ट्रेक्टर के नीचे दबने से मौत हो गई घटना के बाद वो ट्रेक्टर के नीचे ही फस गया घंटों की मशकत के बाद उसे निकाला गया तब तक उसकी जान जा चुकी थी बताय जा रहा है कि खेट जोताई के दोरान गारी कीचर में फस गई थी उसे ही निकाले के दोरान ये हाथसा हुआ राइगर जिले के धरम जैगर थाना के चौकी रहरूमा शेतर अंतरगत 26 जुलाई की रात यादाव धाबा से आगे कार में आए वेक्तियों ने चालक और खलासी की पिटाई कर 30 तन छड़ लोड ट्रक लूट लिया था रिपोर्ट पर पुलिस ने आरोपी लोकेश यादाव वपुर्शोत्तम यादाव को गिरफतार कर लिया है वारदात में शामिल पांच अन्ने आरोपी परार बताय जा रहे हैं उनकी पतासाजी की जा रही है राइगर कोतवाली थाना प्रभाई निरिक्षक मनीश नागरद्वारा मुखवीरों को सक्री कर विवेचकों की टीम बना कर मुल्जिम की पतासाजी की जा रही है 30 जुलाई को कोतवाली पुलिस तीन अलग-अलग मामलों में चार आरोपियों गिरफतार का रिमान पर भेजा गया है राजनात गाउजिली की चीचोला पुलिस ने तमबाकू का अवेक्ट परिवहन कर रहे युवक को गिरफतार कर लिया है आरोपि के पास से 200 किलो तमबाकू जब किया गया है जिसकी कीमत डेर लाख रुपए बताई जा रही है इसके अलावा तसकरी में प्रयुक्त कार को भी जब किया गया है राजहरा पुलिस ने बहु व समधन से मारपीट करने वाले आरोपी पिता पुत्रों को गिरफतार कर लिया है पुलिस ने आरोपियों को रिमांट पर जेल में दाखिल किया है मल्याली समाज भवन से लोहे का सेंटरिंग सामान चोरी करने वाले दो आरोपियों को पकड़ने में राजहरा पुलिस ने सफलता हासिल की है प्रार्थी महेश प्रताप सी मल्याली समाज भवन में छट की ढलाई करने लोहे की सेंटरिंग चैनल लगाया था 24 चुलाई को 44 नग में से 25 नग लोहे का चनल को आरोपियों ने चोरी कर लिया था बस्तर जिले परपा थाना शेत्र में 24 साल के एक यूवक ने नाबालिक यूती से दुशकर्म कर दिया बताय जा रहा है यूवक नाबालिक को भजिया खिलाने के बहाने घर से मार्केट लेकर गया था फिर बहला फुसलाकर जंगल में ले जाकर दुशकर्म किया रासधानी रायपूर की गुढ़ियारी पुलीस ने मुखबीर की सूचना पर रायपूर रिल्वे स्टेशन के पार्किंग नमबर 6 से दो यूवकों विशाल रायकवार एवं नितिन अहिरवार को गिरफतार कर उनके कबजे से लगभग डेड़ लाक रुपे कीमत का कुल 15 किलो ग्राम का गांजा जब किया है बिलासपूर इस्थित केंद्री जेल के गेट से एक कैदी फरार हो गया है वो 18 दिन से पैरूल पर अपने गांग गया हुआ था शुक्रवार को उसकी जेल में वापसी होनी थी देर शाम तक जब वह वापस जेल नहीं पहुचा तब प्रबंधन ने उसकी परिजनों को कॉल किया इस दोरान परिजनों ने बताया कि अभी उसे जेल के गेट तक पहुचा कर लोटे हैं बिलासपूर के कोरवा मर्ग में ग्राम सिंद्री के पास गलत दिशा से आ रही रेज से लदी ट्रेक्टर से ट्रेलर की टक कर हो गई घटना में दोनों वाहन बुरी तरह शतिग्रस्त हो गए साथ ही ट्रेलर चालक की मौके पर ही मौत हो गई राइगर शहर की हिमो कलानी चौक में बेकाबू मोटर साइकल चालक ने मौर्णिंग वाक पर निकले एक भुज़ूर को इसकदर अपनी गिरफ्त में ले लिया कि उसकी जान ही चरी गई बेलगाम रफ्तार से कहर का ये मामला चक्रधर नगर थाना शेदर का है पुलिस ने मुकदमा पंजीबत कर लिया है जश्पूर जिले के बगीचा तहसिल चौक के पास एक तेज रफ्तार डंफर ने एक युवक को बुरी तरह कुचल दिया है युवक की मौके पर ही मौत होना बताया जा रहा है इस घटना के बाद डंफर चालक मौके से फरार हो गया बिलाइसपा सयंत्र में इस बार कर्मियों ने बदलाओ पर मुहर लगाई है बेसपी में अपना पताका को लहराने के लिए पिछले सब्ता भर में सभी ने पसीना बहाया है जिसमें सयंत्र के शम्मिक नेता से लेकर उनके कार्यकरता तक शामिल है छोटे मार्जिन में बड़ी सफलता वी एमेस को मिली है इसका श्रे चिन्ना के शवलू वरावी सिंग को जाता है झाल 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 झाल